हलो दोस्तों नमस्कार अडूसेशन में आपका श्रागत है आज को अपना टॉपिक है बाल विकास के अंतरगत सामाजी करण की प्रिक्रिया एवं शामाजी करण की विसेशता है तो देखते हैं सामाजी करण की प्रिक्रिया है शामाजी करण की प्रिक्रिया है और इसमें कई जो मनोमेग्यानिक थे उन्होंने अपना-पना विचार व्यक्त किया था शामाजिक रड़के लिए उनका क्या विचार है तो उनको भी देखेंगे देखते हैं मनुष एक शामाजिक प्राड़ी है जो मनुष है मनुष एक शामाजिक प्राड़ी है और ये बात सबसे पहले अरस्तु ने कही थी कि मनुष एक शामाजिक प्राणी है, जन्म के समय सिसु ना सामाजिक होता है और ना ही आशामाजिक, जब जन्म होता है, सिसु का जन्म होता है, तो उस समय न तो वो सामाजिक होता है और ना ही आशामाजिक, बलकि वह समाज के प्रति उदाशीन होता है, बिल्किवाय शमाज की प्रति जो होता है वो उदाशीन होता है आईह वड़ने के शाथ शाय स्वाजिक गुड़ों से शुशोवित होता जाता है जैसे जैसे बच्चे की आईव वड़ती जाती है उसमें सामाजिक गुड़ आते जाते हैं और कुछ ही वर्तमबाद वाय सामाजिक प्राड़ी कहलाने लगता है। आंगे देखते हैं, बालक सामाजिक गुड़ों को शामाजिक विकास की अवस्थाओं के अनुशार ग्रहड करता है। जैसे जैसे बालक की जो उम्र होती है, बढ़ती जाती है, उसका विकास होता जाता है। होता है, समय और परिस्थितियों के अनुशार उन्हें परिवर्तन होता रहता है, जैसे जैसे समय और परिस्थितियां में परिवर्तन होगा, उसमें चैंज जाएंगे, तो उसका विकास भी वैसे वैसे परिवर्तन होता रहता है, और सामाजिक विकास एक निश्चित दिस चलती रहती है आंगे देखते हैं कुछ मनोवेग्यानिक हैं उन्होंने अपना-पना मत् व्यक्ति किया है कि उनका क्या मत्त है सामाजी करण की प्रति तो उनको भी देखते हैं सबसे पहले तो देखते हैं चैल्ड के अनुशार सामाजिक विकास वह प्रिक्रिया है जिसके द्वारा व्यक्ति में उसके समू मानकों के अनुशार वास्तिविक व्योहार का विकास होता है चाइल्ड का मत था कि सामाजिक विकास वह प्रिक्रिया है जिसके दोरा व्यक्ति में उसके सम्हु मानकों के अनुशार वास्तिविक व्योहार का विकास होता है ये चाइल्ड के अनुशार चाइल्ड ने अपना ये मत व्यक्त किया था आगे देखते हैं सारे और टॉलफोर्ड के अनुशार जो शोरे और टॉलफोर्ड के अनुशार देखते हैं इनका क्या मत है तो इन्होंने कहा कि सामाजी करण की प्रिक्रिया शिशु के दूसरे व्यक्तियों के साथ प्रिथम संपर्ग से प्रारम होती है तो शौरे अंट टेलफोर ने कहा कि जो सामाजी करण की प्रिक्रिया है वो शिशू के दूसरे वेक्तियों के साथ जब कोई शिशू होता है वो दूसरे वेक्ति के साथ पहली बार संपर्क में आता है फिर थम बार संपर्क में आता है उसी टाइम से जो सामाजी करण की प्रि कारम्ब हो जाती है और आजीवन चलती रहती है जब फर्स ठाइम उसके संपर्ग में कोई आता है उसी टाइम से सामाजी करड़owing जो होती है वो फ्रारम्ब हो जाती है और फिर आज इवन रंतर यह पर ग्नित्र है चलती रहती है तो आगे देखते हैं हर लोग की अन्शार हर लोग के अन्शार देखते हैं शामाजिक बिकास का अर्थ उस योगता को अर्जित करना है हर लोग ने ये बात कही है कि जो सामाजी करण है उसमें उन्होंने का है कि सामाजिक बिकास का अर्थ उस योगता को अर्जित करना है जिसके दौरा शामाजिक प्रत्यास कि अंशार व्यो फिकास करत्थ उस योगता को अरजित करना है जिसके ढ़ारा स्रामाजिक प्रत्यासाओं के अंशार व्योफार किया जा सके तो आंगे देखते हैं कोई भी वालक शामाजिक पैदा नहीं होता है सीधी सी बात है अभी आंगे भी हम लोग देख चुके हैं कि कोई भी वालक होता है वो ना तो जन्म की शामाजिक होता है और नहीं वह आसामाजिक होता है बलकि वह उदाशीन होता है तो वही बात फिर यहां से दी गई है कि कोई भी वालक शामाजिक पैदा नहीं होता है उस वो अकेला ही होता है, वो इस समाज में दूसरों के शंपर्क में आकर समायोजन की प्रिक्रिया सीखता है, जब बालक का जन्म होता है, शिशु का जन्म होता है, तो जैसे जैसे वो लोगों के शंपर्क में आता रहता है, उसी के अनुशार वो इस समायोजन की प्रिक्रिया सी लोग उसके साथ जैसा बेवार करते हैं वो वही देखता है और उसी का अनुकरण करता है इसलिए शामाजी करण की प्रिक्रिया बालक के सामाजी विकास के लिए अतिंत महत पूर होती है तो आंगे देखते हैं रोश के अंशार रोश का क्या मत्था तो देखते हैं ताम कहा हैं कि सयोग करने वालों में हम की भावना का विकास और उनके साथ काम करने की छमता का विकास एवं शंकल्ब सामाजी करण कहलाता है। सामाजी करण की प्रक्रियां में तीन प्रक्रियां शमलित की गई हैं। प्रक्रियां उसमें तीन प्रक्रियां शमलित की गई हैं। समाज के द्वारा मान ब्योहार का विकास करना प्रतिक समू के ब्योहार शमन्दी कुछ मानक होते हैं। तो आंगे देखते हैं। समाज द्वारा मन ब्योहार के अनुशार करियां करना। जो समाज के एक मानक बेवहार है, मन बेवहार है, जो संस्कृत ही है, उसके अनुशार ही किरियाएं करना, उधारण के लिए बिद्यार्थियों, अध्यापकों, माता और पिता, आदि सब के लिए कुछ निश्चित कार होते हैं, इनको इन ही के अनुशार बेवहार करना होता जो विद्यार्ती होते हैं, उनको अपनी विद्यार्ती लाइफ की दिन चर्या होती है, उसके अनुशार रहना पड़ता है, उनके मानक का पालन करना होता है, उनको अध्यापक जो भी उनकी लाइफ है, उनके अनुशार अपने मानक का पालन करना होता है, और माता पिता जो ह सामाजिक अविव्रतियां होती हैं उनका विकास करना इन अविव्रतियों के विकास के कारण ही बालक सामाजिक कारक्रमों शमाज के अन व्यक्तियों को पशंद करता है जब किसी व्यक्ति में उपर युक्त तीन वातने पाई जाती हैं तो वह व्यक्ति अपने शामाजिक जी पर उपर बातें किसी के अंदर पाईन जाती है तो वाकिती जो होता है अपने शामाजी जीवन में शफलतबा करता है। आंग भी देखते हैं स्माजी किबिकाष की जो विशेशता हैं। तो सामाजी किबिकाष में जो कुछ वीशेस्ताइं ऐसी होती है जो प्रतिक बच्चे में प्रतिक बालक में प्रतीक बैक्डि में विशेस्ताइं होने चाहिए। तभी वो एक शामाजी करड़ की प्रिक्रिया में अच्छे से भूमिकाशon arrest निभा पाएगा तो देखते हैं सामाजिक प्रतक्रियां ही सामाजिक प्रतक्रियां ही सामाजिक प्रतक्रियां होती है वो भी शामाजिक विकास का प्रारंबिक चड़र है, कोई भी शामाजिक प्रितक्रिया है, वो शामाजिक विकास के अंतरगत आती है, आगे देखते हैं, नेक्ट है, बालक खेल के माध्यम से समू में अपनी शामाजिक प्रितक्रियां करता है, जो बालक होते हैं, वो खेल मे सामाजिक प्रितक्रियां में सामाजिक सदस्यों के शाथ अपने बिचारों का आधान-प्रदान करता रहता है निष्ट देखते हैं दूतर निष्टे अपना शेयोग देकर तथा दूसरों से सयोग लेकर कोई वेठी बड़ाare कार्ण कर श कता जो सामाजिक विकार्ण होता है तो उसम्में लोग बहुर सारे युठक्र विक सारणिन होता हैं एक दूसरे सितका स्योग करते भी हैं और श्योग लेते भी हैं इससे बहुत बड़े से बड़े कार्ज होते हैं वह आपश में मिलकर कर लेते हैं समाज की सीमा में प्रवेश करके प्रति इस परदा का विकास बालकों में होता है जो समाज है वहां पर जब बालक रहते हैं तो कई लोगों के श्रंपर्क होता है तो वहां जो प्रति इस परदा होते हैं कॉंप्टिशन भी होता है ने शामाजिक विकाज के साथ बालक में सहयोग और शाहन भूति जैसे शामाजिक व्यवहार विक्षित होते हैं जब बालक समाज में रहते हैं तो एक दूसरी का सहयोग कर लेते भी हैं और कुछ कंडिशन ऐसी आ जाएं जहां उनको दूसरों के साथ कुछ अच्छा बेवहार करना है और या दूसरों की दसा देखकर तो उनके अंदर शाहन वूती जैसे जो गुड़ हैं उनका भी विकास होता है नेक्स्ट है कभी-कभी निशेद हात्मक अवस्ता में बालक तर्क भी करने लगते हैं जब बालक के साथ कोई निगेटिविटी होती है निगेटिव बात कही जाती है तो बालक जो होते हैं एक दूसरे से तर्क भी करने लगते हैं और ये जो वो तर्क करते हैं वो अपने आत्म सम्मान के लिए करते हैं अपने शम्मान की आदर्सों, रीत रिवाजों, परंपराओं, लोकाचार तथा धार्मिक रीत रिवाजों को शीखता है जो बालक होता है शमाज में आने के बाद शमुहों के आदर्सों जब साथ साथ रहते हैं तो एक दूसरों के आदर्सों को सीखते हैं रीत रिवाजों को सीखते हैं से बिख करना हैं किस प्रकार से एक दुसरे से साथ अपने आपको मैनेज करना है तो यह जी uh लिए बालक जो हैं उनके अंतर जी不知道 कंडिसन्स पर्षिकत हैं नेश्ट है स्यत्वी निक利ों मैं देखते हैं स्यामाजिक विकाश द्वारा ही बालक में आहम उसके बाकर यो बिखे alguma उत्रेयर वै,iau पैली तो इस वीडियो में हमने शामाजी करता था सामाजिक विकास की महत पूर्ण जो विचे स्थाय हैं उनको जाना तो ये था आज का वीडियो वीडियो अच्छा लगी तो लाइक अवश करें और अपने शभी दोस्तों तक सेयर करें वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्वाद मिलते हैं नेक्ट वीडियो में